दोस्तों, आजकल आंखें लाल होने की समस्या बहुत ही ज़्यादा दिखाई देती है और ये समस्या बहुत ही तेज़ी से फैलते जा रहा है। इस समस्या को आई conjunctivitis कहा जाता है। बेसिकली ये एक वायरल इन्फेक्शन है, बैक्टीरिया की वजह से होता है। दोस्तों, ये समस्या एक इंसान से दूसरे इंसान में बहुत ही आसानी से ट्रांसफ़र हो सकता है। इसलिए अगर आपके परिवार में किसी इंसान को आई conjunctivitis या आंखें लाल होने की समस्या हुआ है तो उस इंसान से आपको कुछ दिनों के लिए दूरी बना के रखना चाहिए। दोस्तों, आई conjunctivitis या आंखें लाल होने की समस्या कोई गंभीर बीमारी नहीं है, इसे आसानी से ठीक किया जा सकता है और ज़्यादातर समय कुछ ही दिनों में ये समस्या अपने आप ठीक हो जाता है। तो दोस्तों, अगर आपकी आंखों में वायरल इन्फेक्शन आई conjunctivitis हो चुका है एंड इसकी वजह से आपको काफ़ी तकलीफें होता है, जैसे कि आंखों में जलन होता है, एलर्जी होता है या आंखें लाल या पिंक हो चुका है या आंखों से पानी बहता है, तो चिंता करने वाली कोई बात नहीं है। इस वीडियो पर मैं आप लोगों को कुछ बातें बताऊंगा, अगर आप सही से फॉलो करते हैं तो बहुत ही ईजिली आप इसे रिकवर कर लेंगे। तो दोस्तों, अगर आप इस वायरल आई conjunctivitis से बचना चाहते हैं तो इस वीडियो को ध्यान से लास्ट तक देखते रहिए। वीडियो की लास्ट में मैं आप लोगों को एक आई ड्रॉप के बारे में भी बताऊंगा। दोस्तों, बेसिकली आई conjunctivitis की समस्या बच्चों में ज़्यादा दिखाई देती है। बच्चों के साथ साथ बड़ों को भी ये समस्या होता है, लेकिन खास करके जो बच्चा स्कूल जाता है उन बच्चों में ये समस्या ज़्यादा दिखाई देती है, क्योंकि दोस्तों स्कूल में अलग अलग बच्चे होने के कारण उनसे ये इन्फेक्शन बाकी और बच्चों में बहुत ही आसानी से ट्रांसफर हो जाता है। तो दोस्तों, आइए मैं आपको बता देता हूँ आई conjunctivitis से बचने के लिए कुछ घरेलू ट्रीटमेंट के बारे में, जिसे आपको घर पर जरूर करना चाहिए। सबसे पहले तो अगर आपको आंखें लाल होने की समस्या हो चुका है तो आपको आंखों को पानी से धोना चाहिए। सादे पानी से आंखों को साफ करना चाहिए। दिन में कम से कम चार पाँच बार आपको आंखों को साफ करना चाहिए नॉर्मल पानी से। उसके बाद आप आंखों में कोल्ड कंप्रेस अप्लाई करें, इससे आपकी आंखों में जो जलन महसूस होता है वो कम होगा। और क्योंकि दोस्तों ये एक वायरल इन्फेक्शन है, इसी वजह से आपको चद्दर या पीलो कवर्स अच्छे तरह से धो लेना चाहिए। और दोस्तों, आपको अपने डाइट के ऊपर ज़्यादा फोकस देना होगा। डाइट में आपको ऐसे चीज़ों को शामिल करना होगा जिसमें प्रोबायोटिक्स ज़्यादा होता है। प्रोबायोटिक्स दही में ज़्यादा होता है, इसलिए आप दही खा सकते हैं। इसके अलावा आपको ऐसे विटामिन और मिनरल्स के ऊपर ज़्यादा ध्यान देना होगा जो कि आंखों के लिए ज़रूरी होता है, जैसे कि vitamin A, vitamin K, vitamin C, vitamin B and zinc. दोस्तों, ये सभी विटामिन और मिनरल्स आपको फलों और सब्जियों में से मिल जाएगा, इसलिए आप कुछ दिनों के लिए आपकी डाइट में फलों और सब्जियों की मात्रा को बढ़ा दीजिए। या तो अगर आप डाइट से इसे फुलफिल नहीं कर सकते हैं तो आप सप्लीमेंट भी ले सकते हैं। दोस्तों, आई conjunctivitis को जल्दी खत्म करने के लिए आपको नींद के ऊपर ध्यान देना होगा। रोज रात को आपको सात से आठ घंटे का नींद लेना होगा। जितना ज़्यादा नींद आप लेंगे उतना जल्दी ये खत्म होगा। एंड लास्ट दोस्तों, आपको हाइड्रेट रहना होगा। बॉडी में पानी की कमी नहीं होने देना होगा। अगर बॉडी में पानी की कमी होगा तो ये समस्या जल्दी खत्म नहीं होगा, इसलिए आपको रोज चार से पाँच लीटर पानी पीना होगा। तो दोस्तों ये थी कुछ जरूरी बातें आई conjunctivitis से जल्द रिकवरी पाने के लिए, और समस्या अगर ज़्यादा है तो डॉक्टर से जरूर मिले। और दोस्तों मैं आपको एक आई ड्रॉप का नाम भी बता देता हूँ। आंखें लाल होने पर आप इस ड्रॉप का भी यूज कर सकते हैं। इस ड्रॉप का नाम है सिप्लॉक्स डी। इसका कीमत बीस से पच्चीस रुपए है। किसी भी मेडिकल स्टोर में आपको ये मिल जाएगा। तो आशा करता हूँ दोस्तों आज का ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद होगा। अगर ये वीडियो आपको फायदेमंद लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिए आपके परिवार और दोस्तों के साथ, और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। सो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।